हम सबको एक बात पता है कि सिनेमा जो है वो एक आईना होती है समाज का। जो भी समाज में घटना घटती है उसी को ही सिनेमा सामने लेकर आती है, हम सबको दिखाती है। अब रिसेंटली एक फिल्म आई थी उरी, याद होगा आपको कि उरी द सर्जिकल स्ट्राइक, जो कि 2016 में सर्जिकल स्ट्राइक हुआ था, जो कि माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने आज्ञा दी थी हमारे सेना के जवानों को, उस पर बेस्ड थी। अब दोस्तों एयर स्ट्राइक पर भी फिल्म बनने वाली है। नमस्कार, मैं हूं rahul bhoj और आपको बताता हूं कि 26 फरवरी 2019 को जो घटना घटी थी, जो कि देश में एक गर्व की बात थी, बालाकोट पर आतंकियों के जो ठिकाने थे उनको नेस्ता नाबूद कर देती है वायुसेना, और हमारे विंग कमांडर जो हैं अभिनंदन, वो भी कहीं ना कहीं पाकिस्तान की गिरफ्तारी में आ जाते हैं। अब दोस्तों इसी विषय पर Sanjay Leela Bhansali सर, जो कि पद्मावत जैसी फिल्म बना चुके हैं, और केदारनाथ के डायरेक्टर यानी कि abhishek kapoor आपस में हाथ मिला रहे हैं और वो लेकर आने वाले हैं एक ऐसी ही फिल्म जो कि पुलवामा अटैक से जुड़ी हुई होगी, जो कि इस एयर स्ट्राइक से जुड़ी हुई होगी। देखना इंटरेस्टिंग रहेगा कि किस तरीके से वो इसे ट्रीटमेंट देंगे, क्योंकि उरी का जो ट्रीटमेंट था जो कि आदित्य धर ने दिया था वो काबिले तारीफ था। Let's see, लेकिन इंटरेस्टिंग है कंटेंट और देखना इंटरेस्टिंग होगा क्योंकि ये देश से जुड़ी हुई फिल्म है और देश को गर्वान्वित महसूस कराती है। आपको क्या कहना है, आपको क्या लगता है कि इस फिल्म का नाम क्या होगा? क्या होगा सर्जिकल स्ट्राइक 2.0 या फिर होगा पुलवामा का बदला या फिर कुछ और? आपको जो लगता है कमेंट सेक्शन में डेफिनेटली बताएं। बने रहिए मेरे साथ, मैं rahul bhoj इसी तरह की बातें लाऊंगा आप लोगों के लिए। Take care.